Hello students, welcome to our YouTube channel the tuition corner. Video आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। Hello students, class 11th chapter accounting equation और लेक्चर है मेरा आज सेकंड। तो करते हैं क्वेश्चन स्टार्ट accounting equation का। और क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर लिखा है, इसमें prove that accounting equation is satisfy in all the following transaction of also prepare balance sheet. आपको यहाँ पे balance sheet भी प्रिपेयर करनी है। सबसे पहला पॉइंट है, अब जैसे कि <coughs> अगेन वही चीज़ है कि ये कॉलम किस तरीके से बने हैं, तो इसका फॉर्मेट है serial number, transaction, cash, typewriter, stock, debtor. ये फोर कॉलम किस तरीके से आए, फोर नेम कैसे आए, उसके बाद है कैपिटल एंड क्रेडिटर। तो ये मैं आपको बता दूं कि किस तरीके से आए। तो सबसे पहले जो पॉइंट लिखे हुए हैं क्वेश्चन में, उसमें पहला है स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। तो यहाँ पे क्या आता है, कैश एंड कैपिटल। तो एक आप बनाएंगे कैश का और दूसरा कॉलम बनेगा लायबिलिटी साइड में कैपिटल का। उसके बाद नेक्स्ट है परचेज टाइपराइटर फॉर कैश। तो टाइपराइटर का कॉलम बनाना है आपको और दूसरा कैश का, तो कैश का तो ऑलरेडी है। इसके बाद purchase goods for cash, goods purchase किया, स्टॉक का कॉलम आपको बनाना है और कैश का कॉलम आपके पास है। इसके बाद है purchase goods on credit, goods purchase किया क्रेडिट में, तो स्टॉक का कॉलम हमारे पास है, एक कॉलम और बन जाएगा क्रेडिटर का लायबिलिटी साइड में। तो ये आप रफ में लिख लेंगे कि कौन-कौन से कॉलम आपको बनाने हैं। इसके बाद है goods costing 60,000 sold for 80,000 on credit. तो जब हम सेल करते हैं क्रेडिट में, किसको सेल करते हैं, डेटर को, तो एक कॉलम डेटर का और आ जाएगा एसेट साइड में। तो ये कॉलम आपको प्रिपेयर करने हैं। बाकी जैसे जैसे पॉइंट आता रहेगा मैं आपको एक्सप्लेन करता रहूंगा। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ फर्स्ट पॉइंट से। तो यहाँ पर बच्चों फोर कॉलम बनने हैं, कैश, टाइपराइटर, स्टॉक, डेप्टर, और इधर आपका आएगा capital and creditor in liability और कैपिटल साइड। तो फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पर, और फर्स्ट पॉइंट लिखा है स्टार्टेड बिजनेस विद कैश। तो जब भी किसी बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो एंट्री होती है cash account debit to capital. तो ये एक तो कैश में प्लस हो जाएगा और दूसरा ये कैपिटल में आ जाएगा, और ये आपकी हो जाएगी इक्वेशन 1,20,000, इसमें कुछ नहीं आएगा, यहाँ पे 120 और यहाँ पर कुछ नहीं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है purchase typewriter for cash. Typewriter cash में खरीदा, तो टाइपराइटर हमारे पास आ गया, typewriter debit to cash, cash चला गया टाइपराइटर आ गया, तो टाइपराइटर आपका 8,000 का हो गया और कैश आपका 8,000 कम हो गया। तो 8,000 कम करेंगे तो ये 1,12,000 हो जाएगा और ये 8,000 यहाँ पर कुछ नहीं है, ये सेम रहेगा एज इट इज 120, ये कुछ नहीं, यहाँ पर सेम मतलब कोई वैल्यू नहीं आएगी फिलहाल। इसके बाद है purchase goods for cash. Goods purchase किया, कैश में परचेज किया, तो आपके पास परचेज आ गया, मींस गुड्स आ गया, इट मींस आपका स्टॉक 50,000 से इंक्रीज हुआ एंड कैश डिक्रीज बाय 50,000। तो इसके बाद बैलेंस आता है, इसमें से माइनस करेंगे और ये माइनस करने के बाद आता है 62,000, ये 8,000 सेम रहेगा, ये 50,000 आपका और इधर ये 120 सेम रहेगा, नो चेंज इन लायबिलिटी और कैपिटल साइड। नेक्स्ट पॉइंट है purchase goods on credit. Goods हमने परचेज किया क्रेडिट में, तो स्टॉक इंक्रीज हुआ, गुड्स इंक्रीज हुए, मीन्स आपका स्टॉक इंक्रीज हुआ, तो 40,000 का ये इंक्रीज हुआ और ऑल्सो इंक्रीज क्रेडिटर 40,000। तो वैल्यूज आती हैं 62,000, 8,000, 90,000, 120 एंड 40,000। नेक्स्ट पॉइंट है goods costing 60,000 sold for 80,000 on credit. 60,000 का गुड्स सेल किया गया, तो गुड्स कितना कम हुआ 60,000 से। सेल कितने का किया गया क्रेडिट में 80,000 का, तो 80,000 आ गए आपके डेप्टर्स में। और प्रॉफिट कितना हुआ 60,000 के गुड्स को 80,000 में सेल किया गया क्रेडिट में, तो प्रॉफिट कितना हुआ 20,000। 20,000 प्रॉफिट प्लस होगा कैपिटल में। और ये आता है इसके बाद 62 सेम रहेगा, 8,000 ये आ जाता है माइनस करने के बाद 30,000, 80,000, 140 एंड 40,000। नेक्स्ट पॉइंट आता है paid for rent and salary. Rent and salary pay किया गया, रेंट है 1500, सैलरी है 2000, टोटल हो जाता है 3500। तो 3500 से आपका कैश कम हो गया क्योंकि पेमेंट कर दिया। उसके बाद 3500 से हमारी कैपिटल भी कम हो गई, तो ये आता है यहाँ पे 58,500, ये सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा 30,000, 80,000 सेम रहेगा। 1,40,000 में से 3500 डिडक्ट करने के बाद आता है 1,36,500 और ये 40,000 रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है रिसीव कमीशन। कमीशन रिसीव हुआ, अब कमीशन रिसीव हुआ है तो कमीशन क्या है हमारे लिए, इनकम है। तो एंट्री क्या होती है, cash account debit to commission, यानी पैसे आ गए हमारे पास तो इसे प्लस करेंगे, यहाँ पे 800 कैश में प्लस होगा और क्योंकि ये इनकम है इसलिए कैपिटल में भी प्लस होगी। तो टोटल आता है 59,300, प्लस करने के बाद ये सेम रहेगा, ये भी सेम रहेगा, ये सेम रहेगा 80,000, यहाँ हो जाता है प्लस करने के बाद 1,37,300 और ये आता है 40,000। इसके बाद लास्ट पॉइंट है 8 point, withdraw for private use. जब भी हम प्राइवेट यूज या पर्सनल यूज के लिए विड्रॉ करते हैं, कैश विड्रॉ करते हैं, तो उसके लिए एंट्री क्या होती है, drawings account debit to cash. तो इट मीन्स हमारा एक तो कैश कम हो गया और दूसरी हमारी कैपिटल भी कम हो गई, क्योंकि जब हमने ड्राइंग्स कर लिया तो हमारी कैपिटल भी यहाँ कम हो जाती है, तो 5000 ये माइनस करेंगे यहाँ पे 54,300 बचता है फाइनल इक्वेशन यानी लास्ट वाली इक्वेशन। ये आपका 8000 रहेगा, ये 30,000 रहेगा, नो चेंज, 80,000, 132,300 एंड 40,000। ये आपका accounting equation कंप्लीट हुआ और इसके बाद प्रिपेयर करते हैं balance sheet. अब प्रिपेयर करते हैं balance sheet. तो balance sheet का format liabilities left side, amount, assets, amount. क्या करना है आपको, फर्स्ट नंबर पे लिखा था कैश 54,300, कैश यहां पर आ गया, लास्ट इक्वेशन से लेना है 54,300। नेक्स्ट है 8,000, टाइपराइटर 8,000। नेक्स्ट है 30,000 स्टॉक, ये भी एसेट्स है। 80,000 डेप्टर्स, ये भी आपका एसेट्स है। इसके बाद जो पॉइंट लायबिलिटी साइड में लिखे हैं मींस कैपिटल 1,32,300 कैपिटल एंड 40,000 क्रेडिटर, ये आपके क्रेडिटर्स आ गए। बोथ द साइड, दोनों तरफ का टोटल 1,72,300 एंड 172,300। और ये क्वेश्चन आपका इस तरीके से यहां पर कंप्लीट होता है।